अध्याए एक एहमद नगर का किला यह मेरी नोवी जेल यात्रा थी हमें यहाँ आए 20 महिने से भी अधिक समय हो चुका था जब हम यहाँ पहुँचे थे तो अंध्यारे अकाशमत जिलमिलाते दूच के चांद ने हमारा स्वागत किया शुकल पक शुरू हो चुका था तब से हर बार जब नया चांद उपता है तो जैसे मुझे याद दिला जाता है कि मेरे कारवास का एक महिना और बीट गया चांद मेरे बंदी जीवन का सथाई सहचर रहा है वही मिझे इस बात के याद दिलाता है कि अंधेरे के बाद उजाला होता है अतीत का भार दूसरी जलों की तरह यह एहमद नगर के किले में भी मैंने बागवानी करना शुरू कर दिया मैं रोज कई गंटे तपते धूप में भी फूलों के लिए कियारियां बनाने में बिताने लगा मिट्टी बहुत खराब थी पत्रीली और पुराने मलबे और अवशिशों से भरी हुई चूंकि यह एतिहास स्थल है इसलिए अतीत में इसने कई युद और राजमेलों की दुर्बी संधियां देखी है यहां का एतिहास बहुत पुराना नहीं है घटनाओ की दृष्टी से इसका कोई विशेश एहमियत भी नहीं है पर इससे जुड़ी एक घटना आज भी याद की जाती है यह घटना है चांद वीवि नाम की एक सुंदर महिला के साहस की कहानी जिसने इस किली की रक्षा के लिए अकबर की शाही सेना के विरूद हाथ में तलवार उठा कर अपने सेना का नित्रित्व किया पर अंत में उसके हत्या उसके अपने ही एक आदमी के हातों हुई खुदाई के दुरान हमें जमीन की सतय के बहुत नीचे दबे हुए प्राचिन दिवारों के हिस्से और कुछ गुबंदों और इमारतों के उपरी हिस्से मिले हम बहुत दूर नहीं जा सके क्योंकि नै तो अधिकारियों से इसकी मंजूरी मिली और नही हमारे पास इस काम को जारी रखने के साधन थे अब मैंने कुदाल छोड़ कर हाथ में कलम उठा ली है पर मैं जब तक अजाद नहीं हो जाता और करन के माध्यम से वर्तमान को अपने अनभव का हिस्सा नहीं बना लेता मैं उसके बारे में नहीं लिख सकता नहीं पैगंबर की भूम का अक्तियार कर मैं बचा रहता है अतीत पर मैं उसके बारे में भी किसी एतिहासकार व्याई विद्वान की तरह विद्वत्ता शैली में नहीं लिख सकता मैं पहले की तरह अपने आज के विचारों और क्रिया कलापों के साथ संबंद स्तापित करके ही उसके बारे में कुछ लिख सकता हूँ गेटे ने एक बार कहा था कि इस तरह का इतिहास लेखन अतीत के भारे बोज के एक सीमा तक राहत दिलाता है अतीत का दबाव दबाव भला हो या बुरा दोनों तरह अभिभूत करता है कभी कभी यह दबाव दम गोटू होता है खास तोर पर उन लोगों के लिए जिनकी जड़े बहुत पुरानी सब्बत्याओं में होती है मसलन भारत और चीन की सब्बताई आखिर मेरी विरासत क्या है मैं किन बातों का उत्तर अधिकारे हूँ क्या उन सबका जिसे मानता ने दस्यों हजार साल से दोरान हासिल किया उसकी विज्यों के उलास का उसकी प्राजयों के दुखद यंतरा का मानव के उन हैरत अंगेज साहसिक कारियों का जिनकी शुरुवात युगों पहले हुई और जो अब भी जारी है और हमें अकिर्शित करती है मैं इस सबका वारिस हूँ साथ ही उस सबका भी जिसमें पूरी मानव जाती की साजेदारी है हम भारतवासियों की विरास्त में एक खास बात है जो अनोखी नहीं है क्योंकि कोई व्यक्ति औरों से एकदम अलग नहीं होता अलबता एक बात हम लोगों पर विशेश रूप से लागू होती है जो हमारे रक्त, मास और अस्थियों में समाई है इसी विशेशता से हमारा वर्त्मान रूप बना है और हमारा भावी रूप बनेगा इस विशेश्ट वि government का विचार और वर्त्मान पर इसे लागू करने का बात एक लंबे अरसे से मेरे मन में किराए घर किये है मैं इसी के बारे में लिखना चाता हूं विशे की कटनाई और जटिलता मुझे भैवित करती है मुझे लगता है कि मैं सताही तोर पर इसका स्पर्श ही कर सकता हूँ